जय माता की दोस्तों, चैत्र नवरात्रि कब से कब तक है, कब शुभ मुहूर्त रहेगा, घट स्थापना कैसे करें, jaware kaise boe, वही सब जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मित्रों। यदि आप व्रत भी नहीं कर पा रहे हैं तो बिना व्रत के भी माँ की पूजा कैसे करें, किन चीज़ों का ध्यान रखें। 2023 में चैत्र नवरात्रि 22 मार्च दिन बुधवार से शुरू हो रहे हैं और 30 मार्च 2023 तक रहेंगे। माँ की पूजा किन चीज़ों से करें जिससे माँ दुर्गा प्रसन्न होती है मित्रों। सबसे पहले आपको घट स्थापना कर लेनी चाहिए। यदि आप घट स्थापना करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। घट स्थापना 22 मार्च 2023 दिन बुधवार को सुबह छः बजकर पच्चीस मिनट से सुबह नौ बजकर पच्चीस मिनट तक कर सकते हैं। तीन घंटे आप शुभ मुहूर्त में कलश स्थापना करें या घट स्थापना कर सकते हैं। नवरात्रि में घट स्थापना का बहुत अधिक महत्व होता है। नवरात्रि की शुरुआत घट स्थापना से ही की जाती है। कलश को सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य देने वाला एवं मंगलकारी माना जाता है। कलश के मुख में भगवान विष्णु, गले में रुद्र, मूल में ब्रह्मा जी और मध्य में देवी शक्ति का निवास माना जाता है। नवरात्रि के समय ब्रह्मांड में उपस्थित शक्तियों का घट में आह्वान करने से उसे कार्यरत किया जाता है। इससे घर की सभी विपदाएं दूर हो जाती हैं, घर में सुख, शांति और समृद्धि रहती है। घट स्थापना के साथ भी आप जो भी बोएं, जो बोने के लिए मिट्टी का पात्र ले लें। मिट्टी के पात्र में शुद्ध मिट्टी भरें, मिट्टी को छान लें, उसमें कंकर आदि नहीं होनी चाहिए। पात्र में बोने के लिए आप जौ या गेहूं के दानों को एक रात पहले ही पानी में भिगो कर रख दें। घट स्थापना के लिए मिट्टी का कलश, तांबे का कलश या पीतल कलश ले सकते हैं। कलश में भरने के लिए भी आपको शुद्ध जल लेना है, गंगा जल, रोली मोली, पूजा में काम आने वाली साबुत सुपारी, कलश में रखने के लिए सिक्का, ये सब चीज़ें लें। और कलश ढकने के लिए ढक्कन लें। ढक्कन के अंदर भी आप साबुत चावल, नारियल, नारियल के ऊपर लाल कपड़ा बांध दें और उस पर भी फल, फूल, मिठाई, दीपक, धूप, अगरबत्ती से पूजा करें। इस तरह से आप नवरात्रों में घट स्थापना कर सकते हैं, jaware बो सकते हैं। इस तरह से मित्रों आप सुबह शाम की पूजा में दीपक हर रोज भी जला सकते हैं। चाहे आप माता की पूजा का दरबार लगा लीजिए और अखंड दीपक भी आप जला सकते हैं। इस पात्र में अब बात करते हैं, यदि आप व्रत नहीं रख पा रहे, वर्किंग हैं, कलश भी नहीं भर पा रहे, ज्वारे भी नहीं बो पा रहे, तब आप घर के मंदिर में भी सरल विधि से पूजा कर सकते हैं। मित्रों, आप अपने घर के मंदिर की भी एक दिन पहले ही साफ सफाई कर लें। माँ की मूर्ति या चित्र जो भी आपके पास है उन्हें आप लाल चुनरी अर्पित करें और साथ में सुहाग का सामान अर्पित करें। आप सुबह शाम माँ के सामने शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं। माँ को भोग में पताशे और लौंग डेली अर्पित करें। पंचमेवा अर्पित करें। पंचमेवे में आप काजू, बादाम, किशमिश, अखरोट, मखाने, पांच तरह के पंचमेवों को मिलाकर एक डिब्बे में भरकर रख ली लीजिए और हर रोज़ थोड़ा-थोड़ा निकाल कर माँ को भोग लगाएं। उसके बाद प्रसाद रूप में ग्रहण करें और अपने परिवार के सदस्यों को प्रसाद बांटें। बिना व्रत किए भी आपको पूजा का फल मिलेगा। इन कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है मित्रों। बिना व्रत किए भी आपको खाने में प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा का प्रयोग नहीं करना है। कभी भी इन चीज़ों का प्रयोग नौ दिन तक आपको नहीं करना है। प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा नौ दिन तक आप इन सब चीज़ों को अपने खाने में प्रयोग में ना लाएं। दूसरी बात, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करें। तीसरी बात, नवरात्रों के दिनों में पलंग पर नहीं बल्कि ज़मीन पर बिस्तर बिछाकर ही सोना चाहिए। चौथी बात, क्रोध, ईर्ष्या, द्वेष, ये सब भावनाएं अपने मन से निकाल दीजिए। किसी की निंदा चुगली करने से बचना चाहिए। कोई निंदा चुगली कर भी रहा है किसी की तो आप उनके पास ना ठहरें और आगे चले जाएं। अपनी माता की पूजा का पाठ करें। सुबह शाम आप माता की पूजा करें, माता के सामने घी का दीपक जलाएं, उन्हें लौंग पताशों का भोग लगाएं। और लास्ट वाला व्रत संभव हो तो आप रख लीजिए, अष्टमी वाला, और नवमी के दिन कन्या पूजन आप अवश्य करें। इससे भी आप व्रत किए बिना भी पूजा का पूरा फल प्राप्त कर सकते हैं। या तो एक पहला उतरता और चढ़ता व्रत जिसे बोला जाता है, पहले नवरात्रि को आप व्रत कर लें और लास्ट वाले नवरात्रि यानी अष्टमी का व्रत करके नौवीं वाले दिन आप कन्या पूजन करें। कन्याओं को आप हलवा, पूरी, काले चने का प्रसाद रूप में बनाएं, पहले माता को चढ़ाएं, उसके बाद कन्याओं को उस प्रसाद से आप पूजन करें। नौ कन्याओं का पूजन करना सर्वश्रेष्ठ होता है।
इसमें आप नौ छोटी कन्याओं का पूजन करें, उन्हें भेंट स्वरूप कुछ ना कुछ उपहार दें, कुछ दक्षिणा, फल, फ्रूट, हलवा, पूरी, चने का प्रसाद, साथ में एक लौकड़ा जो माँ का प्रिय लौकड़ा होता है उसे भी आप जमाएं कन्याओं के साथ। इससे भी आपको बिना व्रत किए भी पूजा का फल मिलता है। मित्रों, आप एक पहला या आखिरी व्रत करके, या आप पहला भी व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, सिर्फ अष्टमी का व्रत करके आप नवमी को कन्या पूजन करें। और लेकिन आपको पूरे नौ के नौ दिन सात्विक रहना है, अपने विचारों को सात्विक रखना है, भोजन आपको सात्विक ही ग्रहण करना है। इस तरह से मित्रों 22 मार्च 2023 से लेकर 30 मार्च 2023 तक शुभ नवरात्रि रहेंगी और 31 मार्च को व्रत का पारण होगा। आपको इस सब जानकारी अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय माता की अवश्य लिखें।